नमस्कार, मैं हूं अंशिता। अब तो इंटरनेशनल रेफरी ने भी कह दिया कि बृजभूषण की नीयत गंदी है, वो महिला पहलवानों को गलत तरीके से छूता है। रेफरी के बयान के बाद से सवालों की बाढ़ आ गई है। महिला पहलवानों के साथ अब लोग भी पूछ रहे हैं कि बृजभूषण सिंह कब गिरफ्तार होगा। क्या दिल्ली पुलिस किसी मुहूर्त का इंतजार कर रही है या फिर कोशिश हो रही है कि मामला ठंडा ही पड़ जाए? मामले को इतना लंबा खींचो कि पहलवान न्याय मिलने की उम्मीद ही छोड़ दे। इंटरनेशनल रेफरी जगवीर सिंह ने ये सभी बातें दिल्ली पुलिस को दिए बयान में कही हैं। बावजूद इसके सिर्फ मामले को खींचा जा रहा है। देश का गौरव, देश की बेटियां न्याय के लिए भटक रही हैं और बीजेपी सांसद अभी तक खुलेआम घूम रहा है। पहलवानों की शिकायत की कॉपी ने ही लोगों को झकझोर दिया था, लेकिन अब तो इंटरनेशनल रेफरी ने गवाही भी दे दी है, तब भी सिर्फ जांच ही चल रही है। ये गुस्सा है उन तमाम लोगों का जो पहलवानों के समर्थन में खड़े हैं। दरअसल इंटरनेशनल रेसलिंग रेफरी जगवीर सिंह ने बृजभूषण के खिलाफ गवाही देकर मामले को और संगीन बना दिया है, क्योंकि उन्होंने दो घटनाओं का खुलासा किया है जो उनकी आंखों देखी हैं। जगवीर सिंह ने बताया कि मार्च 2022 में लखनऊ के अंदर एक ट्रायल चल रहा था, जिसके पूरा होने के बाद बृजभूषण ने फोटो सेशन के दौरान एक हैवी वेट वाली रेसलर को गलत तरीके से छुआ था। इससे वो असहज नजर आ रही थी। महिला पहलवान ने बृजभूषण को धक्का भी दिया था। ऐसा लगता है कि उस दिन कुछ तो गलत हुआ। वहीं दूसरी घटना का जिक्र करते हुए बताया कि 2013 में जूनियर एशिया चैंपियनशिप की बात है, जो फुटेक थाईलैंड में खेली गई थी। वहां भी बृजभूषण और उसके साथियों ने शराब के नशे में बच्चियों को उन जगह छुआ था जहां से नहीं छूना चाहिए था। उस घटना से पहले बृजभूषण ने बच्चियों को इंडियन फूड खिलाने की बात कही थी, लेकिन डिनर से पहले बृजभूषण और उसके साथियों ने शराब पी थी। जगवीर सिंह ने कहा कि हमने इन घटनाओं का जिक्र पहले इसलिए नहीं किया था क्योंकि जब तक कोई बच्ची शिकायत नहीं करती तो हमारा कुछ कहना ठीक नहीं था। हमारे सामने कई घटनाएं ऐसी हुई जो गलत थीं, लेकिन कोई शिकायत नहीं होने की वजह से हम किसी बच्ची के बारे में या फिर अध्यक्ष के बारे में कैसे बोल सकते थे। जगवीर ने आगे कहा कि जब आज बच्चियों ने आवाज उठाई है तो फिर हम भी आज बोल रहे हैं जो हमने देखा है। सिर्फ यही नहीं, 2010 की कॉमनवेल्थ गोल्ड मेडलिस्ट अनीता ने भी पहलवानों के दावों की पुष्टि की। अनीता ने कहा कि महिला पहलवान ने उसे बताया था कि बृजभूषण ने उसे कमरे में बुलाकर जबरन गले लगाया। वो पहलवान मेरे आगे रो पड़ी थी। बता दें कि दिल्ली पुलिस ने दो महिला रेसलर, एक इंटरनेशनल रेफरी और एक कोच के बयान दर्ज किए हैं, जिसमें इंटरनेशनल रेफरी की गवाही ने तो कई हद तक तस्वीर साफ कर दी है कि महिला पहलवान के आरोपों में सच्चाई है, लेकिन दिल्ली पुलिस तो जांच में ही लगी हुई है। यही नहीं, दिल्ली पुलिस जंतर मंतर पर धरने में शामिल एक महिला पहलवान को बृजभूषण के दिल्ली वाले घर पर भी लेकर गई। रेसलर पुलिस टीम के साथ करीब 15 मिनट तक बृजभूषण के घर पर रही, लेकिन मीडिया पर एक बार फिर झूठ फैलाया जाने लगा कि वो समझौता करने गई हैं। इस पर एक बार फिर बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट ने चैनलों की फटकार लगाई।
और अफवाहों को झूठा बताया। उन्होंने कहा कि महिला पहलवान पुलिस इन्वेस्टिगेशन के लिए क्राइम सीन पर गई थी, लेकिन मीडिया में बताया गया है कि वो समझौता करने गई हैं। बृजभूषण की यही ताकत है, वो बाहुबल, राजनीतिक ताकत और झूठे नैरेटिव चलवाकर महिला पहलवानों को परेशान कर रहा है। उसकी गिरफ्तारी जरूरी है। आपको याद भी होगा, इससे पहले साक्षी मलिक को लेकर भी झूठी खबरें फैलाई गई थी कि उन्होंने खुद को आंदोलन से अलग कर लिया है। इस पर साक्षी, विनेश और बजरंग पूनिया ने चैनलों को खूब लताड़ा था, फिर भी झूठ फैलाने का सिलसिला जारी है। चैनलों को तो ब्रेकिंग न्यूज चलाने से मतलब है। खैर, फिलहाल बात दिल्ली पुलिस की करते हैं। तो दिल्ली पुलिस पर सवाल ये भी उठ रहा है कि वो महिला पहलवान को बृजभूषण के घर क्यों लेकर गई थी? क्या उस समय बृजभूषण या उसके लोग वहां मौजूद थे? क्या इसमें महिला पहलवान की रजामंदी थी? क्या वो इसके लिए मानसिक तौर पर तैयार थी? आखिर ऐसा करने की जरूरत ही क्या थी? आप जानते ही हैं कि इस मामले में दिल्ली पुलिस शुरुआत से ही सवालों में घिरी हुई है। उस पर बृजभूषण को बचाने के आरोप लगते रहे हैं। पहले दिल्ली पुलिस ने एफआईआर लिखने से इनकार कर दिया था, फिर सुप्रीम कोर्ट के दखल के बाद मजबूरन उसे एफआईआर लिखनी पड़ी, जिसे लिखे भी अब एक महीने से ज्यादा हो चुका है, लेकिन अभी तक सिर्फ जांच ही चल रही है। जबकि 28 मई को खुद पुलिस ने पहलवानों पर डंडे बरसाए और उन पर ही आरोप लगाकर तुरंत एफआईआर भी लिख दी, और अब इतने बड़े खुलासे के बाद भी पुलिस ने कोई एक्शन नहीं लिया है। ऐसे में दिल्ली पुलिस पर सवाल कैसे नहीं उठेंगे, क्योंकि अब तो इंटरनेशनल रेफरी ने आंखों देखी हाल तक बता दिया है, लेकिन बीजेपी सांसद अभी भी खुलेआम मुस्कुराता हुआ बेखौफ घूम रहा है। आपको याद होगा, जब बृजभूषण के खिलाफ एफआईआर लिख दी गई थी तब महिला पहलवानों ने कहा था कि हम अभी धरना खत्म नहीं करेंगे, ये धरना तब तक जारी रहेगा जब तक बृजभूषण की गिरफ्तारी नहीं होगी, क्योंकि ऐसी एफआईआर तो न जाने कितनी लिख दी जाती है। यानी जिस तरह से इस मामले को सिर्फ खींचा जा रहा है, उसे देखकर कहा जा सकता है कि महिला पहलवानों का डर जायज था, इसलिए वो जंतर मंतर पर डटी हुई थी। लेकिन दिल्ली पुलिस ने उन पर लाठी डंडे बरसाकर उन्हें खदेड़ कर जंतर मंतर से हटा दिया। और देखिए, बृजभूषण के खिलाफ अभी तक सिर्फ जांच ही चल रही है। आपको बता दें कि बृजभूषण के खिलाफ छह महिला पहलवानों ने यौन शोषण का केस दर्ज कराया था। इस मामले में अभी तक कई ट्विस्ट आ चुके हैं, लेकिन इंटरनेशनल रेफरी की गवाही के बाद एक बार फिर पूछा जा रहा है कि अब कब गिरफ्तार होगा बीजेपी सांसद बृजभूषण। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।